Welcome friends, कर्मचारियों के लंबे समय से अटके 18 माह डी एरियर को लेकर सरकार ने कही बड़ी बात। कर्मचारियों और pension भोगियों को अब नहीं करना होगा ज़्यादा इंतजार। जनवरी 2022 से DA की नई दरें लागू होने का अनुमान। एरियर के साथ दूसरे बकाया भत्ते भी मिलेंगे। जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सभी केंद्रीय कर्मचारी, राज्य कर्मचारी, pension भोगियों का आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर एक नई और फ्रेश वीडियो के साथ बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो के स्टार्टिंग में आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और साथ में एक लाइक जरूर दे दें, क्योंकि यही लाइक हमें मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। चलिए जानते हैं सभी खबरों को विस्तार से। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है, अगर आप पिछले 18 महीनों से लटके डे एरियर का इंतजार कर रहे हैं तो सरकार ने इस पर बड़ी बात की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक डे एरियर को लेकर सरकार जल्द कर सकती है फैसला और अटके हुए डी एरियर का हो सकता है जल्द भुगतान। डे एरियर को देने का है प्लान। महामारी में रोका गया था महंगाई भत्ता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कुछ दिन पहले बयान जारी कर इस बारे में जानकारी दी थी कि देश में फैली कोरोना महामारी की वजह से इन कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को रोका गया था, जिससे सरकार उस पैसे से गरीब और जरूरतमंदों की मदद कर सके। पूरे साल DA और सैलरी में नहीं हुई कटौती। निर्मला सीतारमण ने कहा कि महामारी के दौरान सरकारी मंत्रियों, सांसदों की सैलरी में भी कटौती की गई थी। इसके साथ ही केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में किसी तरह की कटौती नहीं की गई और न ही DA में कटौती की गई। पूरे साल और DA और उनकी सैलरी का भुगतान किया गया था। होली पर बढ़ सकता है महंगाई भत्ता। आपको बता दें, सरकार जनवरी 2022 में बढ़े हुए महंगाई भत्ते का तोहफा होली पर दे सकती है। केंद्रीय कर्मचारियों के DA में तीन फीसदी का इजाफा होने का अनुमान है। आपको बता दें, केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ने के बाद DA चौंतीस फीसदी हो जाएगा। इसको 1 जनवरी 2022 से लागू किया जाएगा, यानी कर्मचारियों को जनवरी और फरवरी महीने का भत्ता एरियर के साथ मार्च महीने की सैलरी में मिल सकता है। आपको बता दें, अगर किसी भी कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के बीच है और उस पर चौंतीस फीसदी की दर से महंगाई भत्ता दिया जाना है, तो छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के हिसाब से कर्मचारी को उन्नीस हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये प्रति माह महंगाई भत्ते के रूप में मिलेगा। Thank you for watching.